हेलो एवरीवन गाइस, किसी व्यूअर ने पूछा है कि having को सिचुएशनली समझाइए। गाइस having पे मैंने मुझे लगता है दो तीन वीडियोस ऑलरेडी बना दिए हैं, फिर भी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। गाइस देखिए, ये जो वर्ड होता है हैव, इस हैव में जब आप आईएनजी लगा देंगे, जब ये having बन जाएगा, तो ये कुल मिलाकर गाइस तीन काम करता है। सबसे पहले अगर मैं हैव में आईएनजी लगाता हूँ, ये एक एक्शन का काम करता है। क्या होता है मैं बताऊंगा। दूसरा, जब मैं हैव में आईएनजी लगाऊंगा तो ये पार्टिसिपल का काम करेगा, जो कि एडजेक्टिव की तरह काम आएगा। और तीसरा, जब मैं हैव में आईएनजी लगाऊंगा तो ये जेरंड की तरह काम करेगा। तो यही आपका है एक्शन, पार्टिसिपल, जेरंड। इसी के अंदर ही having घूम रहा है। सबसे पहले जो सबसे आसान है एक्शन, उसको देखते हैं। अब एक्शन क्या है गाइस, जैसे अगर मैं अभी वॉक करूं, लेट्स सी कि मैं अभी ऐसे चल रहा हूं, ये मेरा एक्शन है ना, मैं बोलूंगा I am walking, सबको पता है I am walking या I am strolling, मैं ऐसे करके बोलूंगा। लेकिन अगर मैं यहां पर एक हैव को ही एक्शन बना दूं, अभी वॉकिंग मेरा एक्शन है ना, वॉकिंग मेरा एक्शन है, अब मैं वॉक को नाउन बना दूं और मैं हैव को ही एक्शन बना दूं, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, तो हैव में आईएनजी मुझे लगाना पड़ेगा। तो मैं क्या बोलूंगा, I am having. अब having what, having a walk, I am having a walk, यानी कि मैं टहल रहा हूं। तो आप I am walking बोलो या I am having a walk बोलो, बोथ आर सेम, कहने के दो तरीके हैं। तो हम having का इस्तेमाल इन जगहों पर करते हैं। क्या सिर्फ टहलने के लिए having होता है? जी नहीं। जब भी हम एक्शन की तरह इसका इस्तेमाल करेंगे तो इसके अंदर टहलना भी आ जाता है, इसके अंदर खाना भी आ जाता है, पीना भी आ जाता है, बात करना भी आ जाता है, झगड़ा करना भी आ जाता है, नहाना भी आ जाता है, बहुत सारी चीजें आती हैं। तो ये सबको पता है। अगर मैं कहता हूँ यार वो नहा रहा है तो he is having a bath या he is having a shower हम कह देते हैं गाइस। तो ये एक्शन वाला तो मुझे लगता है सबको क्लियर होता है ऑलरेडी। अब हम इसको लेते हैं जेरंड के रूप में, जो सबसे ज्यादा मुश्किल काम है। अब जेरंड का मतलब क्या होता है, जब हम एक्शन को ही सब्जेक्ट बना दें और हम एक्शन को ही ऑब्जेक्ट बना दें, उसी को हम जेरंड कहते हैं। जैसे जेरंड में अगर मैं एग्जांपल दूं, आपने सुना होगा कि जैसे मैं बोलूं walking is good for health, तो वॉकिंग मेरा यहाँ पर जेरंड है, ये एक सब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है कि क्या अच्छा है भाई, तो walking is good for health, health के लिए वॉकिंग अच्छा है। तो मैंने वॉक में आईएनजी लगाया, यानी कि एक्शन में ही हमें आईएनजी लगाना है, वही मेरा सब्जेक्ट बनेगा, तो ये जेरंड होता है। अब मुझे हैव में आईएनजी लगा करके एक जेरंड वाला सेंटेंस आपको दिखाना है। अगर मैं कहता हूं कि having अ वॉक, ध्यान दीजिएगा, having a walk is good for health, क्या गलत है इसके अंदर? ये जेरंड है और हमने सेंटेंस की शुरुआत हैव से की है। तो आप हैव में आईएनजी लगा करके सेंटेंस की शुरुआत करेंगे और वो सब्जेक्ट की तरह काम आएगा। यहां पर जेरंड आपका having है, वो जो अ वॉक है वो इस हैव का नाउन है, यानी कि have, having से लेकर वॉक तक एक जेरंड फ्रेज बनता है। तो हम जेरंड में having का इस्तेमाल करते हैं। जैसे अगर मैं कहता हूं कि having a bath in winter season is not my cup of tea, तो having अ बाथ ये मेरा जेरंड है, तो having का इस्तेमाल हम जेरंड के लिए भी करते हैं। और यहाँ पर ये सब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट का काम कर रहा है। अगर मैं कहता हूं कि you know having a conversation with that boy is going to be beneficial, तो having a conversation with that boy, इतना बड़ा जो आप देख रहे हो, इसमें having आपका जेरंड ही तो है कि उस लड़के के साथ कॉन्वर्सेशन करना फायदेमंद होने जा रहा है। You know अगर मैं बोलता हूं कि having fun in in the village is a great experience, तो having फन ये क्या है, ये जेरंड ही तो है। तो इससे साबित होता है कि हम एक तो एक्शन की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं, I am having water, I am having breakfast, और एक हम जेरंड की तरह इस्तेमाल कर रहे हैं that having fun is good, having a walk is good, you know, इस तरीके से। अब इसी को, इसी जेरंड में मैं इसे ऑब्जेक्ट भी बना सकता हूं। ऑब्जेक्ट कैसे बना दूंगा? अगर मैं एक वर्ड यूज करता हूं अवॉइड, अगर मैं कहता हूं you know I avoid, I मेरा सब्जेक्ट, अवॉइड मेरा यहां पर वर्ब है, I avoid, I avoid what, मैं क्या अवॉइड करता हूं? अब मुझे एक ऑब्जेक्ट चाहिए, अब उस ऑब्जेक्ट को मैं having के साथ आपको दिखाने की कोशिश करता हूं। I avoid having food at night, I avoid having food at night. ये जो having फूड एट नाइट जो लास्ट में आ रहा है, ये मेरा क्या है, ये जेरंड ही तो है। और ये जेरंड किस चीज का काम कर रहा है, ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। यानी कि हम having का इस्तेमाल जब जेरंड के रूप में करेंगे तो हम सब्जेक्ट से भी बना सकते हैं और उसको ऑब्जेक्ट की तरह भी यूज कर सकते हैं। जैसे having a bath is not my cup of tea and I like having a bath. तो देख रहे हैं, एक तरफ सब्जेक्ट है तो एक तरफ ऑब्जेक्ट है। कुछ समझ में आ रहा है कि having का इस्तेमाल हम जेरंड में कैसे करते हैं? Okay, I like having fun here, I like having fun here. यहां पर जो having फन है ये जेरंड की तरह काम आ रहा है और ऑब्जेक्ट है ये। Okay, I don't like having a conversation with that girl, I don't like having a conversation. ये जो having अ कॉन्वर्सेशन है ये मेरा जेरंड है और ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। तो यहां तक एकदम क्लियर हो गया। तो हमने एक्शन के रूप में देख लिया, जेरंड के रूप में हमने सब्जेक्ट बनाकर देख लिया और ऑब्जेक्ट बनाकर देख लिया। अब गाइज अगर कोई प्रेपोजिशन आ जाए, ध्यान दीजिएगा, कोई अगर प्रेपोजिशन आ जाए, प्रेपोजिशन के बाद क्या आ सकता है? प्रेपोजिशन के बाद हमेशा नाउन आता है, प्रेपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन आता है, और प्रेपोजिशन के बाद हमेशा वर्ब में आईएनजी आता है जो कि खुद एक जेरंड होता है। तो मैं इसी having का इस्तेमाल प्रेपोजिशन में भी कर सकता हूं। जैसे अगर मैं बोल देता हूं कि I am not interested in, I am not interested in, in मेरा प्रेपोजिशन है। अब इन के बाद अगर मैं किसी एक्शन को दिखाने की कोशिश करूंगा, वो एक्शन में आईएनजी होना चाहिए, वो जेरंड कहलाएगा। तो क्यों ना मैं हैव में आईएनजी लगा करके आपको दिखाऊं। तो I am not interested in having a conversation with you. कुछ समझ में आ रहा है? I am not interested in having a conversation with you, यानी कि तुमसे बात करने में मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है। तो प्रेपोजिशन के बाद भी आप having का इस्तेमाल जब करेंगे तो वहां पर वो जेरंड ही तो होगा। जैसे अगर मैं एक प्रेपोजिशन उठा लेता हूं, डिस्पाइट, डिस्पाइट मेरा प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन अपने बगल में अगर एक्शन लेगा तो आईएनजी मिलेगा। तो अगर मैं उस डिस्पाइट के बगल में हैव लगाना चाहूं तो मुझे having लगाना होगा। तो मैं क्या बोलूंगा, despite having a lot of money he does not purchase expensive clothes. तो डिस्पाइट having मैं कह सकता हूं, डिस्पाइट हैव नहीं कह सकता हूं। तो यहां भी हम having देख रहे हैं, यहां इसका मतलब है कि बहुत सारे पैसे होने के बावजूद वो एक्सपेंसिव कपड़े नहीं खरीदता है। तो मेरी बात समझ में आ रही है गाइस? यानी कि जो आपका having है वो एक्शन की तरह यूज हो रहा है और वो जेरंड की तरह यूज हो रहा है। जेरंड में वो सब्जेक्ट भी बन रहा है, वो ऑब्जेक्ट भी बन रहा है, और वो प्रेपोजिशन के बाद अगर आ रहा है तब भी वो जेरंड है। बात समझ में आ रही है? ये हो गया। अब आप जेरंड को इसको परफेक्ट में भी देख सकते हो। कहने का मतलब है कि अगर मैं एक सेंटेंस बोलता हूं, जैसे कि मैंने सपोज मैंने इस पत्ते को यहां से तोड़ दिया, एक मैंने लीफ को यहां से प्लक कर दिया, कर दिया, कंप्लीटेड एक्शन है। अब मैं रिग्रेट कर रहा हूं, मैं पछता रहा हूं। तो मैं पछता रहा हूं क्यों? क्योंकि मैंने किसी काम को कर दिया है, मैं पछता रहा हूं। तो मैं बोलूंगा you know I regret या I am regretting, मैं पछता रहा हूं। I am regretting having plucked this leaf. ध्यान से देखिए, I am regretting having plucked this leaf, यानी कि इस पत्ते को तोड़कर मैं पछता रहा हूं। तो having के साथ अगर आप वर्ब में थर्ड फॉर्म लगाते हैं वो भी जेरंड का काम करेगा। आपको लग रहा होगा कि परफेक्ट पार्टिसिपल है, वो भी होता है, बट यहां मैं आपको जेरंड की तरह दिखा रहा हूं। having के साथ अगर आप वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं और उसे अगर आप यूज करते हैं एज अ ऑब्जेक्ट या एज अ सब्जेक्ट, तो वो जेरंड का काम करता है। फिर से ध्यान से देख लीजिए, जेरंड हमेशा सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बनता है, पार्टिसिपल एडजेक्टिव बनता है, बिल्कुल दिमाग में रखिएगा। तो ये मत सोचिएगा कि having के साथ थर्ड फॉर्म आएगा, मैं तो परफेक्ट पार्टिसिपल सोचा था, मत सोचिए, ध्यान से देखिए। I am regretting, I am regretting what? I am regretting having plucked this leaf, यानी कि इस पत्ते को तोड़कर मैं पछता रहा हूं। अगर मैं बोलूं कि having plucked the leaf, having plucked the leaf, is giving me pain. बहुत ध्यान से देखिए, having, having plucked the leaf, यानी कि पत्ते को मैंने तोड़ दिया, ये जो घटना घट गई इज गिविंग मी पेन, यानी कि पत्ते को तोड़ने वाली जो घटना है, पत्ते को मैंने तोड़ दिया, वो चीज मुझे पेन दे रही है। देख लीजिए, having plucked the leaf is giving me pain. अगर मैं बोलूंगा कि plucking leaf will give me pain, ये तो पत्ते को तोड़ना मुझे पेन देगा, लेकिन मैं यहां पर कह रहा हूं कि पत्ते को मैंने तोड़ दिया है, काम डन है, अब वो डन चीज मुझे पेन दे रहा है। You know, having slapped that boy is, uh, disturbing me again and again. तो having स्लैप्ड दैट बॉय, उस लड़के को मैंने थप्पड़ मार दिया, अब ये जो घटना घट गई is disturbing me again and again. तो यहां पर ये जेरंड का काम कर रहा है, क्योंकि जेरंड या तो सब्जेक्ट बनता है या ऑब्जेक्ट बनता है। तो जेरंड वाला काम एकदम समझ में आ गया। अब जो आपका having है वो पार्टिसिपल का काम करेगा। पार्टिसिपल का काम कैसे करेगा देख लीजिएगा, इसको बोलते हैं परफेक्ट पार्टिसिपल। आपने किसी काम को कंप्लीट कर लिया, सपोज कि मैंने, आ, आ, मैं आपको ऐसे दिखाता हूं, यहां पर कैमरा पर्सन दिखाइए, इस झोले को देखिए, इस झोले में बहुत सारे लेमन्स हैं, ये लेमन्स हैं। अब मैंने सारे लेमन्स को तोड़ लिए हैं, मैंने इनको प्लक कर लिए हैं। अब मैंने प्लक कर लिए, अब ये करने के बाद मैं अपने घर अब जा रहा हूं, तो मैं क्या बोलूंगा कि having plucked the lemons I am going back to my home. तो मैंने एक काम को कंप्लीट कर लिया है, और वो करने के बाद जब मैं कोई दूसरा काम करूंगा, इन दोनों के बीच अगर एक गैप आता है तो भी मैं having का इस्तेमाल कर सकता हूं, इसको परफेक्ट पार्टिसिपल कहते हैं। तो अगर जैसे मैं बोलूं कि नो, मैंने, अ, अपने फार्म हाउस में मैंने एक्सरसाइज किया और एक्सरसाइज करने के बाद मैं अपने घर चला गया, तो मैं क्या बोलूंगा, having taken exercise in my farm house I went back to my home. मैंने मान लो कि खाना पकाया और खाना पकाने के बाद, अ, मैं फोन पे बात करने लगा, तो having कुक्ड फूड, काम कंप्लीट हो गया, तो having cooked food I started talking on phone. इसको बोलते हैं परफेक्ट पार्टिसिपल। किसी को लग रहा होगा कि सर कभी जेरंड में भी having के साथ थर्ड फॉर्म आता है और परफेक्ट पार्टिसिपल में भी having के साथ थर्ड फॉर्म आता है, तो एक ही तरीका है इसको समझने का कि जब वो जेरंड होगा तो या तो सब्जेक्ट बनेगा या ऑब्जेक्ट बनेगा, और जब वो परफेक्ट पार्टिसिपल होगा तो उसमें सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट तो नहीं बन रहा है। ध्यान से देखिए, अगर मैं कहता हूं कि having plucked, having plucked the lemons I went to my home, नींबू तोड़ने के बाद मैं घर चला गया, ये having प्लक्ड लेमन किधर से सब्जेक्ट है भाई? सब्जेक्ट तो मैं हूं, मैं घर चला गया। ये बस एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है जो मेरे बारे में दी जा रही है, एडजेक्टिव है दोस्तों। तो आप having के साथ जो थर्ड फॉर्म है उसको परफेक्ट पार्टिसिपल में इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये भी आपका एक having हो गया। और उसके बाद आपका एक होता है having सेड दैट. जैसे आपने हाउएवर सीखा था वैसे होता है having सेड दैट. अगर मैं कहता हूं कि my friend is a good boy, having said that he smokes a lot, he has a very bad habit. तो having सेड दैट का मतलब होता है इसके मतलब ये तो है बट ये भी ये करता है, मतलब कि एक तरफ तारीफ कर रहे हैं तो एक तरफ उसकी बुराई कर रहे हैं, यू नो, जैसे हाउएवर वगैरह होता है, इस तरीके से बात करते हैं। अगर मैं कहता हूं कि सी, My viewers watch my videos, they wait for my videos, having said that they don't hit the like button. तो मैं क्या कह रहा हूं कि वो मेरे वीडियोस को देखते हैं, मेरे वीडियोस का इंतजार करते हैं, इसके बावजूद वो लाइक बटन नहीं दबाते हैं। तो ये HAVING सेड दैट होता है गाइस। तो यही टोटल आपका एक HAVING का सफर था। आई होप कि आपके समझ में आया होगा। इस वीडियो को बार बार देखिए तभी समझ में आएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में। अगर आप नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर लीजिए guys. Thank you very much everybody, thank you.